कंप्लीट web server IIS की अगर आप ट्रेनिंग चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे। अपनी खुद की वेबसाइट को अपने विंडोज़ server पर होस्ट करना चाहते हैं, उसकी सिक्योरिटी ssl certificate या डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के उस पर ऑथेंटिकेशन अप्लाई करना चाहते हैं, मल्टीपल्स ऑफ वेबसाइट अपने एक server पर होस्ट करना चाहते हैं, डोमेन नेम और आईपी दोनों से उसको फाइंड करना चाहते हैं, सर्च करना चाहते हैं, लैन लेवल पे या वैन लेवल पे उसको होस्ट करना चाहते हैं, तो ये वीडियो कंप्लीट लास्ट तक देखेंगे। मैं यहाँ पर विंडोज़ server 2012, 2016, 19 या 2008, 2003 किसी भी server पर आप इस सर्विस का यूज करके जो भी चीज़ें मैं आगे बताऊंगा उसका यूज करके आप आगे कंप्लीट web server और अपनी वेबसाइट को होस्ट कर सकते हैं। डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स वगैरह को भी मैं वहाँ पे एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो एक वीडियो में आप कंप्लीट web server IIS को सीख पाएंगे। कोई भी डाउट होता है तो कमेंट करके बता देंगे। एक रिक्वेस्ट बस है, वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, कमेंट करेंगे एंड दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। जो भी IT field में अपना करियर बनाने की सोच रहे हैं या वो ऑलरेडी जॉब कर रहे हैं, उन सभी तक ये वीडियोस को पहुंचाएंगे ताकि सभी को हेल्प मिले। तो गाइज यहाँ पे बात होती है कि विंडोज server 2016 या 19 या 12 पर अगर आप web server IIS की होस्टिंग करना चाहते हैं तो आपको क्या प्री स्किल होनी चाहिए, आप कैसे होस्ट करेंगे। अगर वेबसाइट कोडिंग नहीं आती तो भी आप अगर होस्टिंग सीखना चाहते हैं तो कैसे सीखेंगे। तो ओवरऑल मैं इस वीडियो के लास्ट तक आप लोगों के हर डाउट का सोल्यूशन प्रोवाइड करते हुए ये कंप्लीट ट्यूटोरियल प्रोवाइड करूंगा। 23 पेज का ये मैंने एक बुक बनाया हुआ है जो कि PDF पर है और यहाँ पर इस PDF में कंप्लीट मैं बताऊंगा कि कैसे web server IIS को होस्ट करते हैं। हमारी वेबसाइट पर विजिट करके आप फेवरेट कोर्स को सेलेक्ट कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं, या गिवन दिए हुए मतलब सॉरी इस दिए हुए नंबर पर व्हाट्सअप करके आप अपना फेवरेट कोर्स कर सकते हैं। अभी CCNA का कोर्स 1-2 दिन में स्टार्ट होने वाला है, 80-90% डिस्काउंट के साथ आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं IIS server के बारे में। एक बार कोर्स मॉड्यूल को मैं यहाँ पे आप लोगों को दिखा दूँ क्या क्या चीज़ें इसमें मिलने वाली हैं। तो आपको ओवरऑल देखोगे तो बहुत सारी चीज़ें मैंने इसके अंदर मेंशन का किया हुआ है। इसके साथ आपको स्क्रीनशॉट भी देखने को मिल जाएगा। डिफरेंट डिफरेंट स्क्रीनशॉट के थ्रू मैं चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा, सिखाऊंगा, समझाऊंगा एंड आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलेगी समझने को। तो आप देख सकते हो ये काफ़ी बढ़िया से मैंने एक एक लैब को, एक एक सारी चीज़ों को समझाने की कोशिश किया है, यहाँ पे बताया है। और आप अपनी कंप्लीट वेबसाइट को अपने इस पर्टिकुलर लोकल server पे आप होस्ट कर सकते हैं, उस पे काम कर सकते हैं। देखो A to Z, okay. तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वीडियो के लास्ट तक अगर आप बने रहते तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आप सीख पाएंगे। और हम स्टार्ट करते हैं वीडियोस को।
सबसे पहले वीडियोस का दो पार्ट मैंने डिजाइन किया हुआ है। उन दो पार्ट में सबसे पहला पार्ट आता है थियरी का। गाइस, अगर थियरी आपको पता है तो डेफिनेटली आप web server को प्रॉपर तरीके से समझ पाएंगे। अगर थियरी आपको नहीं पता है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं इशू होगा। तो थियरी के लिए हम आ जाते हैं what is web server. Simple language में अगर मैं बताऊं web server क्या है, तो web server एक्चुअली एक वेबसाइट को होस्ट करने का प्रोसेस है जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट को क्या कर सकते हो, होस्ट कर सकते हो। और इस वेबसाइट में होस्ट करने के लिए आपको web server IIS की ज़रूरत पड़ती है। इस web server यानी कि विंडोज़ server के अलावा different different operating system, different different तरीके की web hosting services provide करते हैं। वो सारी चीज़ें हम इस वीडियो में देखेंगे। So first of all let's introduce IIS server. Okay, तो यहाँ पर विंडोज़ server IIS या web server IIS, IIS का फुल फॉर्म होता है Internet Information Service. ये विंडोज server 2012, 8, 16, 19 किसी के भी साथ आप सीख सकते हैं अपनी वेबसाइट को प्रॉपर तरीके से होस्ट करने के लिए, एप्लीकेशंस को एंड सर्विसेज को होस्ट करने के लिए आप web server को यूज कर सकते हैं। Web server IIS 8 मैं यूज कर रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पे विंडोज server 2012 यूज कर रहा हूँ। इसके साथ IIS 8 की सर्विस मिल जाती है। अगर आप विंडोज server 2016 या 19 पर मूव होते हैं तो I think आपको IIS 10 की सर्विस मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छा लुक वाइज आपको मिल जाता है। बट आप इस पे IIS 8 पे करिए, 10 पे करिए, कोई उसमें फीचर नहीं है, डिफरेंस नहीं है, बस आपको थोड़ा सा ग्राफिकल इन्वायरमेंट और ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। बाकी आप IIS 8 या विंडोज server के web hosting में आप IIS के लिए ASP.NET, FTP services, PHP services और इन सारी चीज़ों का यूज करके आप अपनी वेबसाइट को इंटीग्रेट कर सकते हैं, web प्लेटफॉर्म बना सकते हैं। आप अपने web server पर यानी कि Internet Information Service में चाहें तो website hosting के लिए या आप अपने एप्लीकेशंस या डेटाबेस में कुछ चीज़ें अपलोड डाउनलोड करने के लिए, फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल इनेबल करने के लिए या hyper text transfer protocol enable करने के लिए दोनों ऑप्शन इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि अगर एक web server आप इंस्टॉल कर लेते हैं अपने server पर तो ईजिली आप वहाँ पे FTP server और HTTP server भी मैनेज कर पाते हैं। फीचर की अगर बात करें यहाँ पे तो IIS के थ्रू आप अपने वेबसाइट के कंटेंट को डिस्प्ले करा सकते हैं। इसका आप लैन हो या मैन लेवल पे आप इसकी सर्विस को देना चाहें या वैन लेवल पर सर्विस डिस्ट्रीब्यूट करना चाहें, सारी चीज़ें आप इसके थ्रू प्रोवाइड कर सकते हैं। फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल आपको अलाउ करता है किसी भी फाइल को अपलोड और डाउनलोड करने के लिए। Website isolation to protect against one website from interfering with other. अच्छा, यहाँ पे ये कह रहा है कि अगर एक IIS server के अंदर आप चाहो तो आपकी एक पर्टिकुलर वेबसाइट xyz.com चल रही है, इसके साथ आप abc.com भी बनाना चाहते हो तो डेफिनेटली आप बना सकते हो, कोई इशू नहीं है। ओके, तो मल्टीपल्स ऑफ वेबसाइट एक server पर आप होस्ट कर सकते हो। बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट डेवलपमेंट प्रोग्राम का यूज करके आप अपनी वेबसाइट को डिजाइन कर सकते हो। पावर सेल वगैरह के थ्रू आप चीज़ों को मैनेज कर सकते हो।
सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। अगर यहाँ पे बात करें कि कौन से ऐसे server हैं या सर्विसेज हैं डिफरेंट डिफरेंट ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंग जो IIS की तरह web hosting प्रोवाइड करते हैं, तो सबसे पहले अगर IIS एक web hosting server है या सर्विस है तो ये विंडोज़ प्रोवाइड करता है। माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम अगर है विंडोज़ 7, 8, 10, तो उसके अंदर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है तो आप वहाँ पे अपाचे server यूज कर सकते हो, और अगर आपके पास NGINX web server use कर सकते हो, light speed web server, Apache Tomcat, Node.js, light TPD करके, तो ये डिफरेंट डिफरेंट तरीके के हमारे web hosting के लिए सर्विसेज हैं। तो ये हम बोल सकते हैं web hosting प्लेटफॉर्म, जहाँ पे आप अपनी वेबसाइट के कंटेंट को लोगों तक पहुँचा सकते हो। तो यहाँ पर आप सीखने वाले हो एक्चुअली IIS की web hosting. ओके, इसके बाद अगर आप लोगों को अपाचे server की कंप्लीट web hosting चाहिए तो कमेंट करके बताएंगे, मैं अपाचे server पे कैसे एक वेबसाइट होस्ट करते हैं ये सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद यहाँ पे होती है बात आगे कि how to install IIS in Windows server 2012, 16, 19 और 8। ओके, तो कैसे आप विंडोज server ऑपरेटिंग सिस्टम में इसको इंस्टॉल करते हैं। देखो ये स्क्रीनशॉट यहाँ पे समझाने का कोई मतलब नहीं होता है, हम सिर्फ और सिर्फ थियरी को यहाँ पे फोकस करेंगे। थियरी जब आप प्रॉपर तरीके से समझ जाएंगे तो हम स्टेप बाय स्टेप डोमेन से लेके DNS से लेके वेबसाइट इंस्टॉलेशन को लेकर सब कुछ मैं आगे आप लोगों को बताऊंगा। लेकिन अगर थियरी पता रहेगी तो आप लोगों को आगे प्रैक्टिकल करने में कोई इशू नहीं होगा। यहाँ पर बात होती है, ये जो server का एक डैशबोर्ड है server मैनेजर, यहीं से आप अपनी कंप्लीट सर्विसेज को मैनेज करते हो और इस सर्विसेज को मैनेज करते हुए फिर आगे आप सारा काम करते हो। बात होती है server मैनेजर में लोकल server पे आप अपनी होस्टिंग कर सकते हो और यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट टास्क को मैनेज करने के लिए अलग अलग सर्विस रोल दिया होता है। ओके, तो आप अपना .com भी क्रिएट करोगे, मैं आपको बताऊंगा कैसे .com create करना होता है, एवरीथिंग आपको वहाँ पे पता चलेगा। server रोल में देखो, आपको रोल फीचर में आ जाओगे तो आपको web server का एक रोल मिलेगा, इसको आपको प्रॉपर तरीके से अपने server पर इंस्टॉल करना होता है। स्टेप बाय स्टेप मैं अभी इंस्टॉल करके आपको दिखाता हूं, जिसके थ्रू आप FTP या HTTP की सर्विस को इनेबल कर सकते हो। बहुत आसान है इसको मैनेज करना। उसके बाद यहाँ पे देखो FTP enable करना है तो इसको चेक कर लो, अदरवाइज आप नेक्स्ट करके यहाँ से कंटिन्यू आगे जाओगे तो आपका इंस्टॉलेशन ईजी हो जाएगा। कोई इसमें बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आसानी से आप इसको सीख सकते हो। IIS की सर्विस फिर यहाँ पे डिस्प्ले होने लगेगी और IIS पे क्लिक करके फिर आप इसकी कंप्लीट सर्विसेज को मैनेज कर सकते हैं। अगर IIS आप यहाँ से ओपन करना चाहें ओपन कर सकते हैं, अदरवाइज टूल्स में क्लिक करके आप यहाँ पे Internet Information Service के थ्रू ओपन कर सकते हैं। ये मैं अभी थियरी समझा रहा हूँ और बहुत सारी चीज़ें इसमें आपको सीखने समझने को मिलेगा। सो प्लीज़ कहीं पे भी वीडियो को स्किप नहीं करेंगे, लास्ट तक एक बार रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के बने रहेंगे और उसके बाद आप कहेंगे कि हाँ मुझे कोई डाउट हुआ या नहीं हुआ। ओके, उसके बाद यहाँ पे web server जब इंफॉर्मेशन सर्विस IIS यानी कि Internet Information Service को आप ओपन कर लेंगे तो इस तरीके से आपका web server नेम दिखेगा और यहाँ पे उसके रिलेटेड सारी सर्विसेज दिख जाएंगी। उसके बाद आप आगे जब अपने ब्राउज़र पर http://localhost को एक्सेस करेंगे तो डिफ़ॉल्ट पेज आपको यहाँ पे मिलेगा। अगर आप 2016 या 2019 यूज कर रहे हैं तो ये वेब पेज आपको मिलेगा। अगर बिलो 2016 यानी कि 2012 यूज कर रहे हैं तो IIS 8 का बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे पेज डिस्प्ले होना चाहिए। उसके बाद जब आप अपनी वेबसाइट पर क्लिक करके आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो आपको यहाँ पे तो फिर आपको यहाँ पे इस तरीके का पूरा का पूरा कंसोल मिल जाएगा। इसी के अंदर आपको अपनी कंप्लीट वेबसाइट का कंटेंट यानी कि वेब पेज ऐड करना है, इसी के अंदर SSL certificate install करना है, इसी के अंदर यूज़र ऑथेंटिकेशन इनेबल करना है, इसी के अंदर SSL certificate का जो HTTPS की बाइंडिंग होती है वो भी करना है, इसी के अंदर पोर्ट फॉरवर्डिंग करना होता है, इसी के अंदर URL forwarding करना होता है, इसी के अंदर IP के थ्रू मल्टीपल website होस्ट कर सकते हो, इसी के अंदर नेम यानी कि web नेम का यूज करके डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट होस्ट कर सकते हो। मतलब कि यही एक ऐसा कंसोल है जिसके अंदर आप सब कुछ मैनेज करते हो। आप डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट पेज में क्या दिखाना चाहते हो ये भी मैनेज कर सकते हो, FTP के सारे सर्विसेज के बारे में, FTP user authentication के बारे में, इसके लॉग डिटेल के बारे में, इवन then यानी एक कंसोल से आप सारी चीज़ें मैनेज करोगे। बस आपको ये वाला कंसोल सीखना है और समझना है। प्रोटोकॉल जो IIS service में यूज करी जाती है, आपने देखा FTP तो यूज किया ही जाता है। अगर आप किसी वेबसाइट पर किसी भी वेब पेज को किसी भी फाइल को अपलोड या डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं, FTP की सर्विस को इनेबल कर सकते हैं। और अगर आप वेब पेजेस को डिस्प्ले कराना चाहते हैं अपने इन्वायरमेंट में, अपने लोकल server से लेके अपने वैन लेवल तक के कम्युनिकेशन में, तो आप HTTP का यूज करेंगे और HTML। ये दो तरीके की प्रोटोकॉल्स आपके वेब पेजेस को डिज़ाइन करने में और एक्सेस करने में हेल्प करती हैं। जो HTTP का फुल फॉर्म होता है hyper text transfer protocol. Hyper text transfer protocol is a method for encoding and transporting information between a client such as a web server and a web server. कह रहे हैं यहाँ पे कि अगर हम यहाँ से बैठे बैठे, एक यूज़र है और जैसे अभी मैं यहाँ से बैठे बैठे अपने कंप्यूटर से लिखता हूँ www.google.com browser पे, तो वो रिक्वेस्ट हमारे इंटरनेट के माध्यम से जाती है किस server पे, गूगल के server पे, और इस गूगल के server से वो हमारी इंफॉर्मेशन को लेकर आती है। ओके, तो इतना सारा ये वर्क होता है इसके बीच में। अब यहाँ से इंफॉर्मेशन क्या होती है, इंटरनेट के माध्यम से यहाँ पे डिस्प्ले होती है। तो ये कह रहा है कि ये किसके थ्रू, आप यहाँ पे देखोगे तो HTTP hyper text transfer protocol, HTTP protocol के थ्रू ये इंफॉर्मेशन हमारे वेब पेज पर डिस्प्ले होती है। कुछ प्रोटोकॉल्स में आप देखोगे HTTP के अलावा HTTPS, कुछ नहीं बल्कि सभी जगहों पे अभी HTTPS use हो रहा है। HTTPS का मतलब होता है कि सिक्योर सॉकेट सेल, वहाँ पे SSL certificate, secure socket layer, यानी वहां पर आपको SSL certificate apply कर दिया गया है, जिसके थ्रू अपने क्लाइंट और अपने server के बीच में एक सिक्योर कम्युनिकेशन हो रहा है। अगर यहाँ पे ये OTP use करता है, कोई भी पासवर्ड यूज करता है, अपना क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड की डिटेल यूज करता है, तो अगर कोई भी man in the middle attack यानी कि कोई हैक करना चाहेगा इन्फॉर्मेशन या कोई उसको पढ़ना चाहेगा बीच से, तो this is not possible कि वो पढ़ पाए। तो इस प्रोटोकॉल को यानी HTTPS को सिक्योर करने के लिए SSL certificate हम लोग अप्लाई करते हैं अपनी वेबसाइट पर। ओके, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है मेरे को समझाने में, तो I think आप लोगों को भी बहुत अच्छा लग रहा होगा। कमेंट करके अभी बता दो कैसा लग रहा है। ओके, एंड then अगली protocols hyper text markup language. Okay, what is it? So hyper text markup language is the standard markup language for documents design to be display on a web browser. HTTP protocol transport करता है इंफॉर्मेशन को, अपने क्लाइंट ने जो एक्सेस किया है server से वो यहाँ से यहाँ तक सेंड और रिसीव करने में हेल्प करता है। लेकिन जो यहाँ पे वेबसाइट का कंटेंट डिजाइन किया गया है, लुक वाइज कैसा दिखना चाहिए, कलर उसको कैसे दिखना चाहिए। जैसे अगर मैं यहाँ पे एक web ब्राउजर पे आऊँ और यहाँ पे एक वेबसाइट ओपन करूँ, लाइक अभी मैं यहाँ पे दिखाऊँ, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने एक वेबसाइट ओपन किया लाइक youtube.com, right. ऐसे मैंने ओपन कर लिया। यहाँ पे मैं आ जाता हूँ, मैं लिखता हूँ google.com, simple. ये गूगल एक सिंपल पेज है। अब गूगल के सिंपल पेज में यहाँ पे क्या क्या आपको देखने को मिलता है, अगर इस पेज को पूरा आप नेविगेट करने बैठ जाओगे तो भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे देखने को मिलेगी। सबसे पहले यहाँ पे कुछ सर्च करने के लिए दिया हुआ है, माइक सर्च बाय वॉइस दिया हुआ है, गूगल सर्च, लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए, इमेज सर्च करने के लिए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके की चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें हैं। अब यहाँ पे ये वेब पेज का कंटेंट है, उसको डिजाइन करने के लिए HTML और HTML से भी एडवांस लेवल पे पाइथन है, आप HTML5, advance HTML और इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट तरीके के PHP, .NET and बहुत सारे ऐसे लैंग्वेज या डेवलपमेंट का पार्ट होता है जिसके थ्रू आप अपनी वेबसाइट को डेवलप कर सकते हैं। तो अपनी वेबसाइट को यानी वेब पेज को स्टाइल को डिजाइन कर सकते हैं कि कैसा दिखना चाहिए, है ना, कलर कैसा दिखना चाहिए, एवरीथिंग। तो HTML क्या है, एक मार्कअप लैंग्वेज है जिसके थ्रू हम वेब पेज को डिजाइन करते हैं। ओके, तो यानी कि सबसे पहले आपको एक वेब पेज बनाना होगा। वेब पेज अगर आपको web डिजाइनिंग आती है then good, नहीं आती है तो भी मैं यहाँ पे सिंपल एक नोटपैड पर HTML के इंडेक्स में चीज़ों को सेव करके एक्सेस करना बता दूंगा।
अब अगर कभी क्वेश्चंस कर दिया, जैसे कभी कभी क्वेश्चंस कर दिया जाए तो what is internet, internet क्या है, तो हम लोग जीवन भर से यूज करते आए हैं, but we have no answer that how to answer the particular questions कि what is an internet. But ऐसे ही क्वेश्चन है what is website, website क्या है, तो I think maximum people have no answer that what is the exact definition for website. Okay, तो उस कंडीशन में आपको ये पता होना चाहिए कि वेबसाइट क्या है। Website is a collection of web pages. जैसे एक वेबसाइट आप ओपन करते हो, amazon.com का ओपन कर लिया आपने, सॉरी ZON, amazon.com आपने ओपन कर लिया। अब इसमें अगर आप मोबाइल का सेक्शन ओपन करोगे तो ये अलग वेब पेज ओपन होगा, इसमें लैपटॉप का सेक्शन ओपन करोगे अलग वेब पेज ओपन होगा। अगर आप यहाँ पे क्लॉथ के लिए, ह्यूमन क्लॉथ के लिए, फीमेल क्लॉथ के लिए अलग अलग यहाँ पे सारे वेब पेजेस बने हुए हैं। तो मल्टीपल्स ऑफ वेब पेजेस का एक कलेक्शन होता है एक वेबसाइट के अंदर। ओके, तो इसी को बोला जाता है website. Okay, multiples of web pages उसके अंदर आप अटैच कर सकते हो। वेबसाइट बाइंडिंग क्या होता है, ये थोड़ा सा प्रैक्टिकली पार्ट है। वेबसाइट बाइंडिंग में हम लोग HTTP या HTTPS protocol का यूज करते हैं। HTTP protocol without encryption या सिक्योरिटी हम अपनी वेबसाइट को एक्सेस करना अलाउ कर देते हैं। HTTPS के साथ हमारी वेबसाइट सिक्योर वे से क्लाइंट और server के बीच में इंफॉर्मेशन को सेफली सेंड और रिसीव करती है। HTTP protocol by default 80 number port को यूज करता है अपनी इंफॉर्मेशन को सेंड और रिसीव करने के लिए, और बाइंडिंग जो कॉमनली होती है वो हिडन वे से यूज होती है यूजर्स के लिए। ओके, a website binding is the combination of IP address. देखो वेबसाइट बाइंडिंग में आपको IP address, port number and host header यानी कि होस्ट डिटेल यानी होस्ट नेम की जरूरत पड़ती है। इतनी चीजों के साथ अपनी वेबसाइट की बाइंडिंग आप कर सकते हो। Step by step lab practicals के साथ मैं अभी दिखाऊंगा। वेबसाइट बाइंडिंग के लिए आपको IP version 4, IP version 6 या HTTP, HTTPS या पोर्ट नंबर 80, या तो HTTPS use कर रहे हैं तो ये TCP के लिए पोर्ट नंबर बाय डिफॉल्ट 443 पर रिडायरेक्ट करेगा और अपनी इंफॉर्मेशन को server और क्लाइंट के बीच में सिक्योर वे से सेंड और रिसीव करेगा। तो ये सारी चीजें होती हैं। अब आगे बात होती है कैसे इसको ट्रांसफर करेंगे, कैसे DNS के अंदर एंट्री करेंगे एंड सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पे बात होती है। तो फिलहाल यहाँ पे वेब पेजेस से लेके सब कुछ यहाँ पे अभी कोई थियरी का पार्ट तो नहीं है, नहीं। अगर कुछ होगा तो मैं डेफिनेटली उसको वहीं पर एक्सप्लेन करते हुए मैं सारी चीज़ों को आप लोगों को बता दूंगा। तो आगे देख लेते हैं एक बार कुछ भी यहाँ पे how to allow. Okay, अब थोड़ा सा लैब वगैरह देखो, server के लैब में क्या होता है ना कि काफ़ी हैवी server है, तो इसके प्रैक्टिकल में हमें थोड़ा सा ध्यान देना होता है और चीज़ों को समझना होता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे कि कैसे हम लोग एक web server को एक ADDS role पर या एक डोमेन पर इंस्टॉल करेंगे। ओके, तो चलते हैं प्रैक्टिकल की तरफ।
सबसे पहले हम आ जाते हैं अपने web server पर, और web server पर यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट पहले से बहुत सारी चीज़ें थी तो मैंने हटा दिया है, बिल्कुल एक फ्रेश server यहाँ पे ले लिया है और इसी पर हम अब सारे काम करने वाले हैं। तो आ जाते हैं अपने server मशीन पर। आप यहाँ पे देख सकते हो ये हमारा server है और इस पे हमने सारे काम करने हैं। तो हम थोड़ा सा इसको सबसे पहले इस पे हमें क्या करना होता है, आईपी एड्रेस को मैनेज करना होता है। तो विंडो are करते हैं, ncpa.cpl अपने नेटवर्क अडॉप्टर की प्रॉपर्टी ओपन करना होता है। मैं एक एक पार्ट को यहाँ पे आप लोगों को बताऊंगा कैसे क्या करना है। तो सबसे पहले आप आईपी एड्रेस अपने एक server पर असाइन कर लेंगे। मान लिया आपने कोई आईएसपी से आईपी बाई किया हुआ है, मैंने मान लिया 1002 बाई किया है और ये हमारा 1002 एज अ डीएनएस server में भी आ जाएगा। तो जो भी आपके server पर आईपी चल रही होगी या कोई स्टैटिक आईपी चल रही है, इसको आप ट्रांसलेट करके नेट यूज करके या कोई भी चीज़ से पब्लिक आईपी भी यूज कर सकते हो, एज अ पब्लिक आईपी में ट्रांसपोर्ट कर सकते हो या कन्वर्ट कर सकते हो, तो आप सेफ रहेंगे अपने server को एक्सेस कराने में। चलिए फिलहाल वो तो ट्रांसलेशन अलग चीज़ है। सबसे पहले आपको जो आईपी मिली है अपने नेटवर्क के अंदर उसको आपने यहाँ पे असाइन कर देना है। तो मैंने असाइन कर दिया, सीएमडी ओपन करूंगा, आईपी कन्फिग यहाँ पे लिखूंगा, एंटर करूंगा। मेरा यहाँ पे आईपी एड्रेस 1002 है। गेटवे मेरा मॉडेम या राउटर का आईपी हो सकता है, बट यहाँ पे अभी गेटवे मेरे पास नहीं है तो मैं उसको अप्लाई नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद सिंपल आपको क्या करना है, server मैनेजर ओपन करना है। यहाँ से आप server मैनेजर ओपन कर लोगे। server मैनेजर कुछ इस तरीके से लुक में दिखेगा और यहाँ पे आपको मैनेज करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे जब server मैनेजर ओपन होगा तो आपसे बाय डिफॉल्ट कुछ इस तरीके से दिख रहा होगा। लोकल server में आप आ जाएंगे। ओके, तो आपको यहाँ पे अपने कंप्यूटर का नेम यानी कि web server 01 वर्क ग्रुप पर है, आईपी वर्जन 6 यहाँ पे इनेबल है। अगर आईपी वर्जन 6 की आपको ज़रूरत नहीं है तो यहाँ पे क्लिक करके आप IPv6 को डिसेबल कर सकते हैं। ओके कर देंगे, क्लोज कर देंगे और ये आपका काम डन हो जाएगा। दो चीज़ें आपने कर लिया यहाँ पे। ओके, अब इतना करने के बाद आप इसको रिफ्रेश कर लो और यहाँ पे देखो IPv6 आपका क्या हो जाएगा, हट जाएगा। उसके बाद आप अपना रिमोट डेस्कटॉप इनेबल डिसेबल जो भी चीज़ें यहाँ पे करना चाहते हैं कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा पार्ट ये आ जाता है कि डैशबोर्ड में आने के बाद फटाफट ADDS role को हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। ADDS role के लिए हमें IP address को देना बहुत जरूरी है। Then add role and feature पे आ जाएंगे। ये उनके लिए है जो बिल्कुल फ्रेश हैं, बिल्कुल न्यू है, server उनको आता ही नहीं है, तो मैं ADDS role के साथ करता हूँ। अगर जिनको server आता है उनको पता होगा रोल कैसे इंस्टॉल करते हैं, डोमेन कैसे प्रमोट करते हैं, वो सारी चीज़ें। तो मैं यहाँ पे इस वजह से ये चीज़ बता रहा हूँ ताकि जिनको नहीं भी आता वो 2 मिनट का टाइम लेकर सीख लेंगे और कंप्लीट काम कर पाएंगे। तो जो स्टेप मैं फॉलो कर रहा हूँ, मैं ज़्यादा यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जो स्टेप मैं फॉलो कर रहा हूँ बस उसको फॉलो करके आप सिंपल एक डोमेन बना लेंगे। डोमेन नहीं भी बनाएंगे तब भी आपकी IIS service host कर सकती है इंफॉर्मेशन को, बट डोमेन बना लेंगे तो आगे चल के आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन को और एडवांस लेवल पर मैनेज कर पाएंगे। तो नेक्स्ट यहाँ पे कर देंगे select server from the server pool, by default हमारा यही server है। नेक्स्ट करना है और यहाँ से एक्टिव डायरेक्टरी डोमेन सर्विसेज को सेलेक्ट करके और ऐड कर लेना है। ऐड करने के बाद कुछ नहीं करना है, नेक्स्ट कर देना है, नेक्स्ट कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। रीस्टार्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लो, क्योंकि जब भी कोई server पर नई सर्विस इंस्टॉल होती है तो रीस्टार्ट ऑप्शन जरूरी होता है। अगर रीस्टार्ट नहीं करेंगे तो वो सर्विस प्रॉपर तरीके से आपके server पर ना ही इंस्टॉल होगी और ना ही काम करेगी। इंस्टॉल now पे क्लिक कर देना है, थोड़ा सा वेट करना है। सो गाइज यहाँ पर थोड़ा सा वेट करने का मतलब होता है कि बस थोड़ा सा वेट करना है एंड ये ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, नहीं तो मैं वीडियो को पॉज कर देता। उसके बाद ये ग्रुप पॉलिसी को इंस्टॉल कर रहा है, रिमोट server एडमिनिस्ट्रेटर टूल को इंस्टॉल कर रहा है, रोल एडमिनिस्ट्रेटर टूल को इंस्टॉल कर रहा है, ADDS और ADLDS role को टूल्स को मैनेज कर रहा है, ADDS tools के साथ एक्टिव डायरेक्टरी एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर और ADDS snap in and command line tools, ये सारी चीज़ों को अपने server पर, नॉट अभी web server तो नहीं बना है ये web server, यानी कि अपने server पर जो कि web 01 का server है, इस पे ये इंस्टॉल कर रहा है। तो कंप्लीट जब ये रोल इंस्टॉल हो जाएगा तो आपको एक यूनिक नेम प्लान करना होगा, यूनिक जैसे .com, .in या कोई भी ऐसा। तो ये जो नेम है ये कहाँ से आपको मिलेगा, जब आप, ऐसा नहीं कि आप गूगल ऑलरेडी रजिस्टर है तो उसके नाम से भी आप रजिस्टर कर सकते हो। आपको यूनिक इसलिए मैंने बोला कि अपना खुद का एक कोई भी पर्टिकुलर नेम जो कि पहले से किसी भी वैन लेवल में कोई डोमेन रजिस्टर ना हो, ओके, ऐसा आपको प्लान कर लेना है। तो मान लिया मैंने web.com plan कर लिया, ओके, और web.com मेरा नहीं चलता है, या सीखोलाइव.com मैंने प्लान कर लिया, चलो सीखोलाइव.com बना लेते हैं, ओके। ऑलरेडी मेरी वेबसाइट चलती है सीखोलाइव.com पे, तो सीखोलाइव.com आप अपने लोकल server पे बना रहे हैं। अगर ये चीज़ मैं वैन लेवल पे प्रमोट करना चाहूँ तो ऑलरेडी ये चीज़ रजिस्टर ही नहीं होगा हमारे ISP and से, आईना एरिन I can किसी से भी वो अप्रूव्ड नहीं होगी वेबसाइट, ओके, क्योंकि ऑलरेडी वो वेबसाइट चल चुकी है। जैसे अगर आप होस्टिंग के लिए कोई डोमेन बाई करते हो, मैं यहाँ पे गोडैडी को ओपन करूँ, अगर जैसे मैं यहाँ पे लिखूँ गोडैडी, जो अगर ऑलरेडी कोई server आपके सिस्टम आपका ऑलरेडी चल रहा है, अगर मैं यहाँ पे दिखाऊं होस्टिंग के लिए ये फाइंड your perfect domain, अगर मैं यहाँ पे लिख दूं google.com, तो google.com क्या करेगा, ऑलरेडी ये बाई दिखाएगा, है ना। क्या कह रहा है ये, webpage.com google.com is taken, okay. ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है google.com is taken, ये ऑलरेडी टेकन है, है ना।
ये कह रहा है कि अच्छा यहाँ पे कुछ जुगाड़ लगा के ये बता रहा है कि इस तरीके से रिलेटेड अगर डोमेन चाहिए तो आप इस ब्रोकर सर्विस फी 8,879 रुपये आप पे करिए तो ये आपको कुछ सर्विस प्रोवाइड करेंगे। चलिए कोई नहीं, ये हो गया। अगर मैं यहाँ पे facebook.com को ऐसे ही लिखूं, जो server डोमेन ऑलरेडी रजिस्टर है किसी के नेम से, उसको आप नहीं ले सकते हैं, it is taken. Okay, तो ये क्या कह रहा है, ये भी टेकन है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे ऐसे कोई नेम टाइप कर दूं जो है ही नहीं और यहाँ से फाइंड करूं तो ये कहेगा अवेलेबल, और ये आपको इजीली बाई करने को मिल जाएगा। 199 रुपये 2 साल के लिए रजिस्ट्रेशन चार्ज लेंगे और यहाँ पे आपको मिल जाएगा। यहाँ पे ऐसे कुछ सर्विस है। ओके, और ये तो आपने देखा यहाँ पे कैसे आप डोमेन को बाय करते हो, है ना, डोमेन नेम। तो यहाँ पे आपको डोमेन वगैरह बाय नहीं करना है, बस यूनिक नेम रजिस्टर करना है और उसको यूनिक नेम प्लान करना है और उसको रजिस्टर करा लेना। स्टैटिक आईपी लेंगे, थोड़ा सा कॉस्टली होता है सारी चीज़ें, बट आप अपने खुद के server पे सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं। Promote this server to a domain controller. अब मैं यहाँ पे .com की सर्विस खुद अपने server पर बनाने जा रहा हूँ। तो मैंने ऐड अ न्यू फॉरेस्ट ले लिया और मैंने यहाँ पे लिख दिया सीखोलाइव.com सिंपल। उसके बाद नेक्स्ट कर दिया। ओके, अब यहाँ पे कुछ नहीं आपको सोचना समझना है। अगर आप server पढ़ रहे होते तो शायद मैं ये सारी चीज़ें काफ़ी डेप्थ में आपको समझा पाता, लेकिन आप web server इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे जो ज़रूरी की चीज़ें हैं वो मैं बस बता रहा हूँ। इसको एज it is छोड़ देंगे, अपना पासवर्ड देंगे server का, नेक्स्ट करेंगे और आप यहाँ पे कुछ नहीं आएगा, यहाँ पे बस सीखो लाइव आ जाएगा, नेट बायोस नेम, और नेक्स्ट कर देंगे। गाइस अगर आपको server 2012, 16, 19 का इंस्टॉलेशन नहीं आता तो एक बार server 2016 इंस्टॉलेशन स्पेस Shesh Chauhan लिखिएगा सर्च बॉक्स में यूट्यूब के, आपको मिल जाएगी वीडियोस। ओके, नेक्स्ट करना है आपको और पाथ यहाँ पे बताएगा कि कौन कौन सा पाथ यहाँ पे आपका ये server कहाँ कहाँ पे स्टोर करेगा। तो ये लोकेशन है जहाँ पे server अपने डेटाबेस की सर्विसेज को स्टोर करेगा। रिव्यू ऑप्शन यहाँ पे server का डिटेल क्या है, किस नेम से आप बना रहे हो, सब कुछ है, चेक कर लो एक बार एंड then next कर दो। प्री रिक्विजिट की चेकिंग होती है, यहाँ पर ये पता चलेगा कि आपके server के पिछले जितने भी सेटिंग्स थी उनमें कोई सेटिंग को स्किप तो नहीं आपने किया, कोई नेसेसरी पार्ट तो नहीं मिस किया। अगर कुछ भी मिस किया होगा तो यहाँ पे इस तरीके का कोई अप्रूवल आपको नहीं मिलेगा। अगर अप्रूवल मिल जाता है then you are okay and then you can click on install button. बहुत आसानी से आप इंस्टॉल कर लेंगे एंड then आगे आप मैनेज करेंगे। सो गाइस सब्सक्राइब करके जाना है, इतना डेप्थ में कोई भी पार्ट मिस ना होने पाए, ये सारी चीज़ें लेकर मैं यहाँ पे आप लोगों को अगर सर्विस दे रहा हूँ तो डेफिनेटली एक लाइक, एक कमेंट और बस एक बार सब्सक्राइब बनता है, दो बार मत करना, एक बार सब्सक्राइब बनता है।
तो यहाँ पर भी मैं वीडियो को पॉज नहीं करने वाला, अगर वीडियो को पॉज मैं करूँगा सो it is not possible कि चीज़ें मैनेज हो पाएँ, या मैं बहुत जल्दी ही ये रिबूट हो जाएगा, तो कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे अभी ये इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल होगा, server रिबूट होगा एंड then आगे काम होगा। तो मैं काम करता हूँ, 1-2 मिनट के लिए वीडियो को स्टॉप ही कर देता हूँ। server गाइस जैसे ही आपका कंप्लीट बन जाएगा अपने आप रीस्टार्ट होगा और वो सर्विसेज को ऑन करेगा। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा वेट करना है, रीस्टार्ट होने देंगे प्रॉपर तरीके से, और रीस्टार्ट जब हो जाएगा तभी वो सर्विस प्रॉपर एक्टिव होगी। जब आपका ये कंप्लीट server बन जाएगा तो यहाँ पे आपको सीखो लाइव /एडमिनिस्ट्रेटर इस तरीके से ऑप्शन आएगा। आप इसको लॉगिन करेंगे और लॉगिन करने के बाद आप अपने server यानी सीखोलाइव.com पर लॉगिन हो जाएंगे। अभी यहाँ पे कोई भी चीज़ एक्सेस नहीं होगा, वेट, ऐसा नहीं कि आपने यहाँ पे www.seekholive.com access करना स्टार्ट कर दिया, अपने server पे एक्सेस हो जाएगा ना, कभी नहीं। अभी आपको पूरी चीज़ें समझना है तो पूरा देखिएगा। ये तो बस आपने अपने कंप्यूटर को एज अ वर्क ग्रुप से डोमेन में प्रमोट किया है, ओके। तो अभी आपने अपने नॉर्मल कंप्यूटर को एज अ server बनाया है जो कि seekholive.com, okay. अब यहाँ पर ये प्रॉपर तरीके से रिफ्रेश होएगा, डैशबोर्ड वगैरह आप देख सकते हो। लोकल server में आपको आपके server की डिटेल मिल जाएगी कि ये वर्क ग्रुप अभी दिखा रहा था, अभी डोमेन में कन्वर्ट हुआ कि नहीं। तो यहाँ पे वर्क ग्रुप ये दिखा रहा है, अभी डोमेन हो गया और ये seekholive.com हो गया। आईपी एड्रेस आपका ये है। एक बार जब server रिबूट होता है तो अपने आईपी एड्रेस को जरूर वेरीफाई कर लें। तो मैं यहाँ पर आने के बाद देखो यहाँ पे अभी अनआइडेंटिफाइड है, आप यहाँ पे आ जाओ और यहाँ से आईपी एड्रेस को चेक करो और इस आईपी एड्रेस को एक बार सही कर दो। तो 1.0.0.2 और ये मैंने अप्लाई कर दिया। अब ये चीज़ हम एक बार डिसेबल करेंगे, इनेबल करेंगे। अब देखिएगा यहाँ पे क्या दिखेगा, ये आपका वेरीफाई हो जाएगा। ये आपका वेरीफाई हो गया, seekholive.com आ गया। अब इतना कर लेने के बाद आपका server ओके हो गया। और आपको क्या करना है, एक बार डीएनएस की सर्विस में आना है और डीएनएस में क्लिक करना है। टूल्स में आने के बाद डीएनएस, ये मैंडेटरी सर्विसेज नहीं है, बट इतना करके आप आगे की सारी सर्विसेज को और बढ़िया या और बेहतर बना सकते हैं, ओके। तो अगर इसको आप नहीं करेंगे तो भी चलेगा। तो फॉरवर्ड लुकअप जोन में कुछ नहीं करना, रिवर्स पे राइट क्लिक करना है, न्यू जोन, नेक्स्ट करना है, प्राइमरी जोन जो भी है सेलेक्ट करके नेक्स्ट करते हुए आप यहाँ पे अपने server का स्टार्टिंग का 3 नेटवर्क आईडी देंगे और नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट करेंगे, फिनिश कर देंगे और यहाँ पर आपका server अपडेट हो जाएगा। seekholive.com just ऊपर फॉरवर्ड लुकअप जोन को एक्सपेंड करके आएंगे और यहाँ पे ये जो आईपी है इसका अपडेट रिकॉर्ड एक बार अपने server के साथ आप अप्लाई कर देंगे और ये हो जाएगा। उसके बाद अगर आप अपने server को डोमेन और होस्ट दोनों से एक्सेस करना चाहते हैं तो अभी आपने यहाँ पे PTR enable कर दिया है और उसके भी थ्रू कर सकते हैं। यानी कि CMD open करिए, पिंग कर लीजिए और यहाँ पे seekholive.com enter करिए। अब देखिए नेम से भी रिप्लाई आ रहा है। और अगर आप IP address check करना चाहते हैं 1.0.0.2, इससे भी रिप्लाई आ रहा है। यानी आपका server अब प्रॉपर वर्क कर रहा है। अब आपकी बारी आती है कि कैसे आप एक डोमेन server यानी IIS server को इंस्टॉल करते हैं। तो आपको यहाँ पे आ जाना है डैशबोर्ड पर, ऐड रोल एंड सर्विसेज पर क्लिक करना है। ऐसा मेरे को लग रहा था कि रिकॉर्डिंग नहीं हो रही है, ओके हो रही है। तो फिर यहाँ पे आपको क्या कर लेना है, सेलेक्ट करना है, नेक्स्ट करना है, role based feature based installation next करना है, नेक्स्ट करना है। मैं इतना बता दूंगा कि जिनको बिल्कुल server चलाने भी नहीं आता है ना, वो भी अपनी वेब सर्विसेज को मैनेज कर सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे web server को सेलेक्ट करना है, web server IIS और नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी चीज़ सेलेक्ट नहीं करना है, नेक्स्ट करना है, नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पे ये कह रहा है रोल सर्विसेज, रोल सर्विसेज में आपको IIS यहाँ पे देख लो सेलेक्ट होना चाहिए। और अगर FTP आपको करना है तो FTP को सेलेक्ट कर लो। मैं FTP भी सेलेक्ट कर लेता हूँ, आपको FTP server भी बनाना बता दूंगा। रीस्टार्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर लो, अगर इसको रीस्टार्ट होना होगा तो रीस्टार्ट हो जाएगा, अगर नहीं होना होगा तो नहीं होगा, है ना। बट रीस्टार्ट जरूर सेलेक्ट कर लिया करें, क्योंकि अगर प्रॉपर सर्विस रीस्टार्ट नहीं होगी तो वो वर्क नहीं करेगी। तो यहाँ पर web server IIS का इंस्टॉलेशन मैं स्टार्ट कर दिया हूँ। Let us wait, हम लोगों को वेट करना है यहाँ पे। अब आप यहाँ पे देख रहे हो ना, एक सर्विस कितने सारे सब रोल को इंस्टॉल कर रही है। FTP की सर्विस को, IIS को, HTTP को, डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट्स को, डायरेक्टरी ब्राउजिंग को, HTTP errors को, स्टैटिक कंटेंट को, हेल्थ एंड डायग्नोस्टिक्स को, HTTP login को, परफॉर्मेंस को, स्टैटिक कंटेंट कंपैरिजन को, सिक्योरिटी को, रिक्वेस्ट फिल्टरिंग को, तमाम चीज़ें यहाँ पे दे रहा है।
ओके, हो गया यहाँ पे। अभी इसको क्लोज कर देना है। हो जाने के बाद अब यहाँ पे आपको क्लोज कर देना है और क्लोज कर देने के बाद आप टूल्स में आ जाओगे और यहाँ पे चेक करोगे Internet Information Service को। तो फिलहाल मैं यहाँ पे ये जो है DNS है, तो DNS को क्या कर देता हूँ, पिन कर देता हूँ। यहाँ पे जब भी ओपन करना होगा कर लेंगे। और ये server मैनेजर है तो ये बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे होता ही होता है। और IIS की सर्विस यहाँ से मैं ओपन कर लेता हूँ, Internet Information Service. और Internet Information Service के बाद ये चीज़ ओपन हो जाए ये, और इसको भी यहाँ पे हम पिन कर लेते हैं ताकि मैं यहाँ पे डायरेक्टली ओपन कर लूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा web server का पूरा का पूरा कंसोल है, जहाँ से आप अपनी कंप्लीट web server की सर्विसेज को मैनेज करोगे। See this is the detail, ये सारी डिटेल है, आप देख सकते हो ये। अब यहाँ पे आपको स्टार्ट वेब पेज, आपके server का नेम जो लोकल होस्ट है, connect to local host. तो यहाँ पे कनेक्ट टू लोकल होस्ट पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक देखो यहाँ पे लेकर आ गया कि यहाँ पे होस्ट पे है। स्टार्ट पेज में ऐसे ही connect to server, connect to a site, तो यहाँ पे जितनी भी कनेक्ट करना चाहते हो आप server, साइट्स एंड सारी चीज़ों को कर सकते हो। तो यहाँ से कोई भी सेटिंग आपको नहीं टच करनी है, आपको आना है अपने server पर। अपने server पर आप देख सकते हो आपका FTP से रिलेटेड और IIS से रिलेटेड सारा डेटा यहाँ पर है। आप यहाँ से अपने एप्लीकेशन पर आ जाओ। बाय डिफ़ॉल्ट आपका एप्लीकेशन वर्जन 4.0 पर चल रहा है और इसको आपने एक्सपेंड किया, डिफ़ॉल्ट वेबसाइट आपकी ये है। अगर आप अपने वेबसाइट पर, सॉरी अपने ब्राउज़र पर IEXPLORE explore.exe यानी इंटरनेट एक्सप्लोरर को ओपन करते हो, मैं इसको ओपन करता हूँ, इसको भी पिन कर लेता हूँ और यहाँ पे अगर मैं लिखूँ, यहाँ पे मैं लिखूँ लोकल होस्ट एंटर, तो हमारा एक डिफ़ॉल्ट वेब पेज IIS 8 का आ जाना चाहिए। ओके, यानी कि हमारा वेबसाइट एक्सेस हो रहा है। अब इस तरीके से ये ओपन हो रहा है। अगर आप अपनी इसको क्लोज कर देते हो और यहाँ से भी ओपन करना चाहो अपनी डिफ़ॉल्ट साइट पर आकर वेबसाइट पर, तो यहाँ से भी देखो ये चीज़ ओपन हो जाएगी। ओके, तो आपने देखा कितना आसानी से आपने ये चीज़ एक्सेस कर लिया। ओके, आपकी वेबसाइट हो गई। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि हम अपना वेबसाइट कैसे दिखाएंगे, अपने वेब पेजेज को कैसे दिखाएंगे। तो आप यहाँ पे अपने वेब पेजेज को दिखाने के लिए, अपनी वेबसाइट को दिखाने के लिए आप अपना कोई भी एक वेब पेज यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, अटैच कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे एक छोटा सा नोटपैड पर एक वेब पेज बना लेता हूँ और जिसका मैं नेम दे देता हूँ कुछ भी अभी, और welcome इन कोई भी एक web पेज आप बना लेंगे, सीखोलाइव.com, सीखो लाइव कुछ भी। मान लिया मैं चाहता हूँ ये चीज़ दिखे, फाइल पे आ जाएंगे, सेव एज करेंगे और डेस्कटॉप पर मैं इसको सीखोलाइव.html नेम से सेव कर देता हूँ। ओके, ये देखो अब ये डेस्कटॉप पर आ गया। अब इसको ओपन करो, देखो यहाँ पे ये वेब पेज दिख रहा है। अब आप अगर इस साइट को जितना बढ़िया से आप वेबसाइट को कोड कर सकते हैं वो सब कोड करके आप इस तरीके की वेबसाइट बना सकते हैं। सॉरी, इस तरीके की नहीं, इससे बेहतर और बहुत बेहतर, जैसा चाहिए वैसा ही है। तो मैंने बस लिख दिया एक नोटपैड पर और इसको एक इंडेक्स को देते हुए एक्सटेंशन में सेव कर दिया, तो ये चीज़ हो गई। अभी मैं इसको क्लोज कर देता हूँ और ये हमारा वेब पेज बन गया। अभी इस वेब पेज के अंदर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपने लिखा, मैनेज किया, रखा, इसके साथ इमेजेस, फोटो सब लिंक करके रखा हुआ है, पूरा प्रॉपर एक वेबसाइट है आपकी। अब इस चीज़ को आप क्या करना चाहते हो, अपने वेबसाइट पर दिखाना चाहते हो, तो सबसे पहले आप यहाँ पे जैसे दूसरी एक साइट यहाँ पे डिस्प्ले करना चाहते हो, तो आपको एक दूसरी वेबसाइट दिखाने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले आप या तो अपना पोर्ट नंबर चेंज करोगे, क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे एक 80 नंबर पोर्ट पर आपकी वेबसाइट एक्सेस हो रही है और इस पोर्ट पर दूसरी वेबसाइट एक्सेस नहीं होगी। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना होगा, मल्टीपल्स ऑफ साइट होस्ट अगर करना चाहते हैं तो उसको आप यहाँ पे दिखा सकते हैं। एक चीज़ हमेशा याद रखेंगे, अगर मैं अपने इस वेब पेज को ऐसे एक्सेस करूं तो यहाँ पे भी देख रहे हो कुछ भी एक्सेस नहीं हो रहा है। ये भी तरीका है कि आप इसको एक्सेस करा सकते हो। जो यहाँ पे बाइंडिंग ऑप्शन है इस पे क्लिक करके आप यहाँ पे देखो एडिट करो, और अगर यहाँ पे आप अपना आईपी एड्रेस असाइन कर देते हो और यहाँ पे सीखोलाइव.com और ये www के साथ आपको लगा देना है ऐसे, और अगर आप इसको ओके कर देते हो तो क्या ये एक्सेस होगी या नहीं होगी। अगर यहाँ पे आप देखना चाहो, अभी मैं इसको आगे दिखाऊंगा एक्सेस कैसे होना है, अभी यहाँ पे कुछ नहीं एक्सेस हो रहा है। एक बार आप डीएनएस को ओपन करो और डीएनएस के अंदर यहाँ पर फॉरवर्ड लुकअप जोन सीखोलाइव.com, यहाँ पे जो वेबसाइट यहाँ पे देखो इस नेम से ऐसे है। अगर ये नेम आपने दिया होता तो डेफिनेटली वो एक्सेस होगा। अगर इस नेम को यहाँ पे मैं दिखाऊं, अभी ये अगर एंट्री में है तो जो नेम एंट्री में है वो चीज़ यहाँ पे दिखाएगा, उस चीज़ से आप चीज़ें एक्सेस कर सकते हो, वो रिस्पॉन्ड करेगा। लेकिन यहाँ पे अभी वेबसाइट हमारी किस पे है, मैं यहाँ पे आपको दिखा दूं, एक हमारा सीखोलाइव.com IPv6 का रिकॉर्ड यहाँ पे आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे आ जाओ, न्यू होस्ट का रिकॉर्ड www.1.0.0.2 और इसको आप ऐड कर दो, ओके कर दिया, डन कर दिया। और आपने www ये वाला रिकॉर्ड दिखा लिया। अब इसको एक बार ओपन करो, ओके, एंड इसको प्रॉपर्टी में आओ, अपडेट तो ये हो ही गया है दोनों रिकॉर्ड में, तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा और आपका यहाँ पे IP to name, name to IP दोनों से डिस्प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। यानी 1.002 2 से ये क्या हो गया, ये जो बाइंडिंग ऑप्शन है, बाइंडिंग ऑप्शन में आपको यहाँ से ये चीज़ हटा देनी, सॉरी ये हटा देना है। और अब आप एक्सेस करोगे C, तो ये आपका 1.002 वेबसाइट एक्सेस हो रही है। इसके अलावा सीखो लाइव, अभी ये चीज़ मैं आपको मैनेज करके दिखाता हूँ कि सीखोलाइव.com नेम से क्यों नहीं एक्सेस हो रही है। यहाँ पे एक दूसरा बाइंडिंग करके मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो फिलहाल इतना आपको आ जाना चाहिए। और तो हम यहाँ पे आगे चलते हैं। और अगर मान लिया आपको अपने कंप्यूटर पर मल्टीपल्स ऑफ वेबसाइट को अगर पब्लिश करना है, होस्ट करना है, तो वहाँ पे आपको क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी होती हैं। तो अगर मल्टीपल्स ऑफ साइट लेकर चलना है या अपने डिफ़ॉल्ट कोई वेबसाइट को यहाँ पे आप दिखाना चाहते हो, जैसे मैंने सीखो लाइव ये वाला बना लिया, तो इस सीखो लाइव को अगर मैं चाहता हूँ डिस्प्ले करना, अभी देखिएगा, तो मैं सीखो लाइव नहीं बल्कि इसको चेंज कर देता हूँ, मैं कर देता हूँ web.com। Okay, एक दूसरी साइट है ना, तो मैं web कर देता हूँ ऐसे करके। अब ये देखो यहाँ पे ये दिख रही है web.com। अब web अगर इसका प्रॉपर्टी चेक करो तो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, ये web और HTML form में ये दिखा रहा है। ओके, तो अब इसको हम क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं या कट कर लेते हैं। इसको मुझे क्या करना होगा, यहाँ पे कंप्यूटर में लोकल ड्राइव के अंदर inet pub के अंदर www root के अंदर एक web पेज आपको बनाना पड़ेगा। यहाँ पे देखो www root के अंदर एक web पेज आपको बनाना पड़ेगा, या एक web सॉरी एक डायरेक्टरी क्रिएट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे डायरेक्टरी का नेम दे देता हूँ सेकंड साइट।
मान लिया दूसरी वेबसाइट का डेटा हमारा इसके अंदर है, मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। पेस्ट कर देने के बाद याद रखिएगा इस साइट का नेम आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। तो मैंने इस साइट का नेम क्या दिया हुआ है, web.html। अब हम यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे देखो ये हमारी जो डिफ़ॉल्ट साइट है। अगर मान लिया इसको होस्ट रहने देना और दूसरी साइट होस्ट करना है देना, आप इसको स्टॉप करो, यहाँ से स्टॉप करो एंड दूसरी होस्ट करो। अगर आप चाहते हो दो वेबसाइट होस्ट करना तो आपको यहाँ पे अपना आईपी एड्रेस क्या करना पड़ेगा, बदलना पड़ेगा, एक और आईपी एड्रेस यहाँ पे अटैच करना पड़ेगा। जैसे मैं चाहता हूँ सीखोलाइफ.com एक जो 1002 पर चल ही रहा है और आईपी वर्जन 4 एडवांस पे आने के बाद एक और आईपी एड्रेस ऐड कर दूँ 1.0.0.100 पर, और ये चीज़ इस पे एक्सेस हो और इसको मैंने ओके कर दिया। अब यहाँ पे दो वेबसाइट हो गई, यानी कि आप CMD open करो, ये क्या चीज़ ओपन हो रहा है, CMD IP config enter, और यहाँ पे 1002 100 100 दोनों वेबसाइट दिख रही है, सॉरी दोनों IP दिख रही है। अब आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना है, साइट पे आके ऐड वेबसाइट और यहाँ से साइट का नेम, तो मेरा साइट का नेम क्या है, web, ओके। और यहाँ से ऑटोमेटिक web ले लिया। फिजिकल पाथ सेलेक्ट करना है, सी ड्राइव के अंदर, inet pub के अंदर, www root के अंदर सेकेंड वेबसाइट का डेटा यहाँ पे है, इसको सेलेक्ट करो, ओके कर दो। अब ये आपने सेलेक्ट कर लिया। HTTP HTTPS किस पे लेना है, अपनी वेबसाइट का कंटेंट दिखाओ, किस IP पे एक्सेस करना है दूसरी, और पोर्ट नंबर रहने दो, होस्ट नेम देने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ से आप क्या कर सकते हो, ओके कर दो। आपकी दूसरी वेबसाइट यहाँ पे स्टार्ट हो गई web नाम से, और इसको अगर आप एक्सेस करेंगे तो इसके अंदर अभी देखो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, HTTP error and ये सारी चीज़ें, मतलब इसमें अभी कोई web पेज नहीं दिखा रहा है, ओके, कोई भी यहाँ पे web पेज नहीं है। तो क्या करना है इस कंडीशन में, अगर मैं इस वेबसाइट को स्टॉप कर देता हूँ, स्टॉप कर दिया एंड इस वाले वेबसाइट पर ब्राउज करता हूँ 100 को, तो क्या दिखा रहा है यहाँ पे, कोई एक्सेस नहीं है किसी पर भी। अब क्या करना आपको इस कंडीशन में, अपने वेबसाइट को 100 पर रखा आपने, ओके, एंड आपको डिफ़ॉल्ट वेब पेज पे आ जाना है। ये जो डिफ़ॉल्ट वेब पेज दिख रहा है, और इस डिफ़ॉल्ट वेब पेज को डबल क्लिक करना है। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे IIS और ये सारी चीज़ें चल रही हैं, ऐड करना है और यहाँ पे आपको web.html देना है और ओके कर देना है। अब इसकी प्रायोरिटी सबसे हाई लेवल पे हो गई और इसको ओके कर देना है, बस ये आपको करना है। और अब आपको क्या करना है, इसको बैक करना है और ब्राउज करना है। अब यहाँ पे आपका वेबसाइट का डेटा दिखने लगेगा। तो ये हो गया आपकी वेबसाइट का डेटा और अब आपका यहाँ पे 100 100 पर दिख रहा है। अगर इस वेबसाइट को आप अपने नेम से भी इसको एंट्री देना चाहते हैं तो इसकी भी एंट्री आप यहाँ पे DNS server में आप दे सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं एक न्यू जोन बना देता हूँ और इसका साइट नेम मैं यहाँ पे दे देता हूँ जैसे web.com, और मैंने नेक्स्ट किया और ये चीज़ ओके कर दिया। अब web.com के अंदर मैं राइट क्लिक करके एक नया रिकॉर्ड मेंटेन करता हूँ www.web.com 1.0.0.100 करके और इसको मैं ओके कर देता हूँ। तो ये रिकॉर्ड यहाँ पे मेंटेन हो जाएगा। अगर मान लिया कि अब कोई भी बंदा यहाँ पे www.web.com अगर एक्सेस करता है तो इसका डेटा यहाँ पे भी दिखेगा। अब यहाँ पे 1.0.0.100 चेक करेगा, सॉरी 1.00.100, तो ये भी दिखेगा। दोनों तरीका अब आपके पास हो गया, नेम और इसके साथ दोनों एक्सेस करने का। ओके, अब हम इस चीज को क्या कर देते हैं, क्लोज कर देते हैं। अब आपने देख लिया मल्टीपल वेबसाइट, ऐसे जितनी भी वेबसाइट है आप यहाँ से DNS की एंट्री, यही मैं दिखाना चाहता था, ऐड करते हुए सारी चीज़ों को आप मैनेज कर देंगे और यहाँ पे आपका स्टार्ट हो जाएगा ये। और बाय डिफ़ॉल्ट मैंने ये डिफ़ॉल्ट वेबसाइट बंद कर दिया है क्योंकि इसमें कोई वेब पेज दिख नहीं रहा है। यहाँ पे वेब पेज दिख रहा है तो प्रॉपर तरीके से हम इसको फॉलो अप करते हैं। ओके, तो गाइज अगला जो पॉइंट हमारा स्टार्ट होगा, IIS page आपने ऐड करना देख लिया, अपनी खुद की वेबसाइट का कंटेंट आपने ऐड करना देख लिया। अगर बड़ी वेबसाइट का डेटा है तो भी उसके अंदर आप दिखा सकते हैं और उसको मैनेज कर सकते हैं। और आप उसके बाद मल्टीपल वेबसाइट होस्ट कैसे करनी है, साइट 1, साइट 2, साइट 3, सारी चीज़ें आपको दिखा दिया कैसे करना है। और अगर आप पहले वाली साइट को एक्सेस करके भी देखना चाहते हैं, जैसे ये वाले पे वेब पेज पे डिफ़ॉल्ट जो चल रहा था तो ये भी स्टार्ट हो जाएगा, इसमें कोई एरर नहीं आएगा। तो आपका दोनों दिखेगा www.web.com और यहाँ पे आपका जो पहला वाला था जैसे 1.002, ये भी आपका IIS, दोनों वेबसाइट एक ही server पे आपकी चल रही है, तो कंफर्म हो गया। अब दोनों वेबसाइट जब एक ही server पे चलाना आपने देख लिया है सारी चीज़ें। अब यहाँ पे आप चाहते हो कि पर्टिकुलर यूज़र जो ऑथेंटिकेशन है उसको अप्लाई करना, ऑथेंटिकेशन वगैरह अप्लाई करना कि अगर हमारा, अब मैं ये पहली वाली, मतलब ये पहली वाली साइट को क्लोज कर देता हूँ क्योंकि इसको मैं स्टॉप कर देता हूँ, इस वाली साइट पे सारा काम करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि जो हमारी साइट है उस पर एक सिक्योरिटी अप्लाई हो जाए, जिस यूज़र को मैं चाहूँ वही एक्सेस कर पाए। जैसे web.com पे हम आ गए ऑथेंटिकेशन में, तो यहाँ पे एनोनिमस ऑथेंटिकेशन है। अगर मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ और यहाँ पे कोई भी बंदा आकर एक्सेस करता है हमारी इन्फॉर्मेशन को, लाइक web.com को, और यहाँ पे तो ये देखो एरर आ जाएगा, क्योंकि एनोनिमस मैंने यहाँ पे डिसेबल कर दिया। एनेबल कर देंगे तो जैसे ही इनेबल करके मैं ओके रखूँगा, यहाँ पे ये दोबारा से एक्सेस करने लगेगा। लेकिन मुझे डिसेबल कर देना है और मैं यहाँ पे मान लिया कि एक यूज़र क्रिएट करता हूँ, जैसे active directory user and computer. अब मैं यहाँ पे एक यूज़र एंड कंप्यूटर अगर स्टार्ट करता हूँ, यूजर्स में आ गया, और अगर मैं यहाँ पे एक नया यूज़र क्रिएट कर लूँ, web यूज़र, याद रखिएगा ये यूज़र का नेम है web यूज़र, एंड इसको ओके कर दिया, नेक्स्ट किया, इसका एक पासवर्ड यहाँ पे दे देते हैं और इसका पासवर्ड पॉलिसी अप्लाई करके ओके कर देते हैं। एक ग्रुप बना लेते हैं यहाँ से, ग्रुप का नेम मैं यहाँ पे दे देता हूँ web, या मैं यहाँ पे दे देता हूँ G1 group 1, okay, and security group है ये, ओके कर दिया। G1 के अंदर मैं ऐड कर देता हूँ मेंबर्स में जाकर web यूजर को और ओके कर दिया। ओके, ये अब याद रखिएगा। इसके अलावा एक और यूजर हम यहाँ पे बना देते हैं, यूजर वन, इसका नेम और पासवर्ड, और इस चीज़ को मैंने यहाँ से सेव कर दिया। ये चीज़ हो गया। मैंने एक G1 बनाया, एक यूजर 1 बनाया, एक web यूजर बनाया। web यूजर को मैंने G1 के अंदर ऐड कर दिया। ओके, अब इतना सारा बन गया। अब मैं इसको क्लोज कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पे एक बेसिक ऑथेंटिकेशन अप्लाई करूंगा जिसके अंदर एक यूजर के बिहाफ पर ये सर्विस एक्सेस होगी। ओके, अभी यहाँ पे डिसेबल है, एक्सेस नहीं हो रहा है। तो हम आ जाएंगे अपने टूल्स पर, ऐड रोल एंड फीचर पर, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और यहाँ से web server को सेलेक्ट करेंगे और इसको जस्ट थोड़ा सा नीचे एक्सपेंड करेंगे और यहाँ पे देखो web server इंस्टॉल्ड को ओपन करोगे आप ये, और यहाँ पे देखो ये सिक्योरिटी ऑप्शन है, इसको एक्सपेंड करोगे, इसमें बेसिक ऑथेंटिकेशन मिलेगा, इसको सेलेक्ट करके नेक्स्ट करोगे। Basic authentication actually allow you to access your website URL with the help of a particular user and name. आप चाहते हैं कि कोई भी एनोनिमसली हमारी वेबसाइट को एक्सेस ना कर पाए तो आप यहाँ पे बेसिक ऑथेंटिकेशन इनेबल कर लेंगे और जैसे जैसे मैं ये सर्विसेज इनेबल करता जाऊंगा हमारी सिक्योरिटी हमारे वेबसाइट पर अप्लाई होती चली जाएगी। तो अभी यहाँ पे ये हो जाएगा।
ओके, हो गया। अब इसको मैं क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद मैं यहाँ पे IIS service को ओपन करता हूँ और एक बार इसको रिफ़्रेश करता हूँ। मैं रिफ़्रेश करता हूँ ऑथेंटिकेशन पर यहाँ पे, या इसको एक बार क्लोज़ करना पड़ेगा, ऐसे नहीं दिख रहा है। और यहाँ से दोबारा से मैं वेबसाइट को, तो यहाँ पे बेसिक ऑथेंटिकेशन आ गया। इसको आपने बस इनेबल कर देना है। इनेबल करने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे और इसको एक्सेस कर सकते हो। और यहाँ पे यूज़र नेम पासवर्ड पूछेगा, तो यहाँ पे जो भी ऑथेंटिकेशन है, अगर मैं यूज़र 1 को यहाँ पे अलाउ करता हूँ तो क्या ये एक्सेस कर पाएगा? तो ये बिल्कुल हमारी इन्फॉर्मेशन को एक्सेस कर पा रहा है। ओके, अगर हम दोबारा से इसको www.web.com, तो ये चीज़ एक्सेस हो पा रही है। ओके, अगर मैं इसको डिसेबल कर दूं, कोई भी यूज़र जो भी हमारे यूज़र इन्वायरमेंट में होंगे सभी लोग इसका यूज़ करके एक्सेस कर पाएंगे। अब मैं इसको डिसेबल कर देता हूं और यहाँ पर दोबारा से अगर इसको एक्सेस करना चाहेगा ये कोई, तो यहाँ पे एरर आ जाएगी। ओके, वेट, अभी ये हिस्ट्री से उठा ले रहा है, ये हो गया, तो ये हो गया। अब यहाँ पे एनोनिमस अगर मैं इनेबल कर दूंगा तो ये हमारा क्या हो जाएगा, यूज़र एक्सेस कोई भी कर सकता है। इसी तरीके से हमारे पास यहाँ पे और भी ऑथेंटिकेशन है। बेसिक ऑथेंटिकेशन के बाद हम लोग विंडोज़ ऑथेंटिकेशन इनेबल कर सकते हैं और विंडोज़ ऑथेंटिकेशन भी हमारा क्या करेगा, एक लेजिटिमेट यूज़र को ही अलाउ करेगा। तो ये सारी चीज़ें ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड जो भी मैंने यहाँ पे यूज़र अलाउ किया, वैसे ही आप अदर यूज़र के लिए यहाँ पे ऐड करोगे और विंडोज़ ऑथेंटिकेशन या जो भी चीज़ें हैं अप्लाई कर सकते हो। सेम चीज़ें अगर मैं ये दिखाऊं, चलो ठीक है अप्लाई ही कर लेता हूँ, थोड़ा सा टाइम लगेगा। फिर मैं आगे नेक्स्ट इसको एक्सपेंड किया, नीचे आ जाता हूँ, web server सिक्योरिटी, नीचे आ गया विंडोज़ ऑथेंटिकेशन, ऐसे ही URL authentication, IP domain authentication, सब आप जो भी चाहिए ऑथेंटिकेशन इनेबल करते चले जाएंगे और आपका वर्क होता चला जाएगा।
गाइस वीडियो थोड़ी सी लंबी बन रही है तो क्योंकि सारी चीज़ें मैं यहाँ पे अभी तो ssl certificate वगैरह भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप लोगों को बताना दिखाना बाकी है, तो I think थोड़ा सा टाइम आप लोगों को देना पड़ेगा। ओके, हो गया। अब इसको मैं क्लोज़ करता हूँ। क्लोज़ करने के बाद इसको मिनिमाइज़ करते हैं और यहाँ पे एक बार दोबारा से इसको क्लोज़ करते हैं और इसको यहाँ से दोबारा से IIS service को ऑन करते हैं, एक्सपेंड करते हैं। और यहाँ पे अब आप देख सकते हो साइट्स के अंदर आप अपनी करंट रनिंग साइट को ओपन करो। ऑथेंटिकेशन में विंडोज़ ऑथेंटिकेशन इनेबल कर सकते हो। जैसे विंडोज़ ऑथेंटिकेशन अगर यहाँ पे आपने इनेबल कर लिया तो अब देखो ये विंडोज़ ऑथेंटिकेशन अलाउ हो गया। अब दोबारा से अगर यहाँ पे आप चेक करोगे तो आपको ऑथेंटिकेशन पूछेगा और लेजिटमेट यूजर का ऑथेंटिकेशन देकर आप इस सर्विस को एक्सेस कर सकते हैं। तो फिलहाल इसको भी मैं डिसेबल कर देता हूँ और यहाँ से एनोनिमस को इनेबल कर देता हूँ। ओके, ऐसे ही और भी यहाँ पे ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड है URL authentication, और URL authentication में आपको इंस्टॉल करके मैनेज करना है तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। ये छोटी छोटी सर्विसेज हैं सारी, इसी के अंदर ही मैनेज होंगी। चलो URL authentication के लिए भी मैं एक बार यहाँ से मैं जो भी सर्विस अप्लाई कर रहा हूँ उसको क्लोज़ करता जाऊँगा, क्योंकि अगर बाद में चीज़ें पता नहीं चलती कहाँ से क्या है तो आगे चल के जो चीज़ें मैं दिखाना चाहूँगा तो वहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। तो URL authentication ले लिया। IP domain restrictions भी अगर आप लेना चाहते हो तो दोनों ले लो, कोई दिक्कत नहीं है ना, और इंस्टॉल कर दो। ओके, हो गया। अब इसको मैं क्लोज करता हूँ। सी इसको मैंने क्लोज़ कर दिया एंड इसको मिनिमाइज़ किया, मैं यहाँ पे आ गया और इसको क्लोज़ करके दोबारा से मैं IIS service को ओपन करूँगा और यहाँ पर अपनी लेजिटमेट साइट को ओपन करता हूँ मैं यहाँ पे। और इसमें आप देख सकते हो एक ऑथराइजेशन रूल नया ऑप्शन आ जाएगा, इस पे आप क्लिक करोगे, ये देखो ऑथराइज रूल्स, और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट ऑल यूज़र को अलाउड है। आप यहाँ पे अलाउ रूल पे क्रिएट करोगे। अलाउ रूल पे क्रिएट करने के बाद जो भी यहाँ पे स्पेसिफिक ऑप्शन है, जैसे कि पहले तो ऑल यूज़र को, एनोनिमस को, स्पेसिफिक यूज़र और ग्रुप को। तो मान लिया मैंने जीवन यहाँ पे ऐड किया हुआ है, जीवन को मैंने यहाँ पे अप्लाई करके ओके कर दिया। अब यहाँ पे मैंने जीवन ग्रुप को अप्लाई कर दिया। अब ये जीवन ग्रुप क्या करेगा, इस लेजिटमेट यूज़र अकाउंट से अपनी वेबसाइट को एक्सेस कर पाएगा। ओके, स्पेसिफाई कर दिया मैंने ये। अगर मैं पर्टिकुलर यूज़र को भी अलाउ करना चाहता हूँ तो यहाँ पे उस यूज़र को भी अप्लाई कर सकते हैं। मल्टीपल्स ऑफ यूज़र ग्रुप आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और उनके थ्रू आप अपनी वेबसाइट को एक्सेस करा सकते हो। तो जैसे मैं यहाँ पे ऑल यूज़र को अभी अगर यहाँ से रिमूव कर दूँ, बाद में ऑल यूज़र भी मैं यहाँ पे ऐड कर सकता हूँ और फिर अपनी वेबसाइट पर आ जाऊँ और इसको एक्सेस करूँ। और वेट, ये चीज़ एंड एनोनिमस यहाँ पे अभी देखो क्या दिया हुआ है, इनेबल्ड है और ये सारी चीज़ें। अच्छा, फिर आप यहाँ पे आ जाओ और यहाँ पे ऑथेंटिकेशन में इसको अलाउ कर रखा है, तो ये चीज़ यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ। अभी यहाँ पे ये एक्सेस नहीं हो रही है, तो क्या इशू हो सकता है, यहाँ पर आ जाओ आप और सबसे पहले ये देखो ये वेबसाइट है। वेट, ये कहीं दिक्कत क्या हो गई, यहाँ पर अगर हम अलाउ करते हैं ऑल यूज़र को भी अप्लाई कर देते हैं, then can we access, या कोई और एरर पहले से चल रही, नहीं फिर कर सकते हैं यहाँ पे। ओके, यानी आईपी नेम से ये फिर एक्सेस हो रहा है। तो ये चीज़ है, यानी कि जो हमने यहाँ पे ऑल यूज़र दे रखा है, ऑल यूज़र यहाँ पे एनोनिमस वाले पे फिर हमें चेक करना पड़ेगा यहाँ से कि विंडोज ऑथेंटिकेशन, बेसिक ऑथेंटिकेशन। अगर मैं इस चीज़ को भी डिसेबल कर देता हूँ, सारी चीज़ें डिसेबल कर दिया। अब अगर मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और इसको रिफ्रेश करता हूँ तो ये चीज़ क्या होएगा, यहाँ पे नहीं कुछ होएगा, क्योंकि वहाँ से आपने ऑथेंटिकेशन को मैनेज हटा दिया। विंडोज ऑथेंटिकेशन को अगर एक बार मैं इनेबल कर देता हूँ और यहाँ पर अब मैं अगर अप्लाई करता हूँ तो ये एक्सेस होएगा और यहाँ से आप अपने web.com के सर्विस को इनेबल कर सकते हो। तो सिंपल ये कुछ ऑथेंटिकेशन से रिलेटेड टास्क होते हैं जिनको आप मैनेज कर सकते हो। तो जो भी चीज़ें यहाँ पे आप डिसेबल कर रहे हो ये इंटरनल ऑथेंटिकेशन और इसके लिए है। तो मैंने एनोनिमस को अलाउ कर दिया और एनोनिमस को अलाउ करने के बाद जो ऑथराइजेशन रूल यहाँ पे मैंने बनाया था इसमें मैं जीवन को रिमूव कर देता हूँ और बाय डिफ़ॉल्ट ऑल यूजर ये है। अभी हमारी साइट बिल्कुल ओके पहले जैसे काम कर रही है, दिख रही है। ओके, अब मुझे यहाँ पे क्या करना है, नेक्स्ट टॉपिक, आप यहाँ पे देखो आईपी डोमेन ऑथराइजेशन भी यहाँ पे आपको मिल जाएगा। सी यहाँ पे कहीं फायरवॉल और ये सब है। ओके, web डोमेन, ये आईपी डोमेन रिस्ट्रिक्शंस, अगर आप चाहते हो अलाउ एंट्री में कोई पर्टिकुलर आईपी एड्रेस आपके server को एक्सेस कर पाए या कौन ना कर पाए तो उसको आप यहाँ पे दे सकते हो। आईपी रेंज अगर आपके पास है तो यहाँ से दे सकते हो। अगर आप चाहते हो कि कोई पर्टिकुलर आईपी आपके server को एक्सेस ना कर पाए, आपकी वेबसाइट को एक्सेस ना कर पाए, तो आप यहाँ से इसको अप्लाई कर सकते हो। तो ये भी ऑप्शन आप आईपी एड्रेस ऐड करके कर लेंगे, बहुत ईजी है। और मैं आगे बढ़ता हूँ। अगर मान लिया मुझे अपने server पर एक पर्टिकुलर ssl certificate या कुछ ऐसे अप्लाई करना है, या मान लिया कि मैं अपनी वेबसाइट पर चाहता हूँ कुछ कनेक्शन लिमिट वगैरह लगाना, जैसे यहाँ पे लिमिट्स में आ जाओ तो बैंडविड्थ लिमिट आप यहाँ पे सेट कर सकते हो जो भी MB में होता है। और यहाँ पे आप कनेक्शन लिमिट्स की मतलब एक बार जब हमारे कनेक्शन हमारे क्लाइंट के साथ हमारे server का होता है तो अगर क्लाइंट की तरफ से कोई भी एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन पर एक्टिविटी नहीं होती है तो 120 सेकेंड के अंदर अगर वो कोई रिस्पॉन्स नहीं देता है या एक्सेस नहीं करता है, बिल्कुल ब्लैंक छोड़ दिया है, तो हमारा server वहाँ से डिस्कनेक्ट कर जाएगा। तो ये टाइम लिमिट सेट करा जाता है। एक बार में नंबर ऑफ कनेक्शन कितना आप अलाउ करना चाहते हो अपने server पे, ये भी चीज़ें आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं बट बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं, बहुत ही ज़रूरी हैं इनको समझना और ये सारी चीज़ें। सो गाइस फाइनली हम लोग आ जाते हैं, हमारी वेबसाइट जब पूरा बन गया, सारी सेटिंग्स और सारी चीज़ें हम लोग समझ गए, तो अब हम लोग आ जाएंगे कि अगर हमें web.com को यहाँ पे ssl certificate apply करना है, so what is the procedure, कैसे हमें करना है। ओके, तो इसके लिए मैं स्टेप आपको बता दे रहा हूँ क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है, कैसे कैसे करना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना server मैनेजर ओपन करना है, ऐड रोल एंड सर्विसेज। मैं इसी कंप्यूटर पर ही अपना ADCS authority enable करने जा रहा हूँ और नेक्स्ट कर लूँगा और active directory certificate services apply करके नेक्स्ट करूँगा, नेक्स्ट नेक्स्ट नेक्स्ट, और यहाँ से certificate enrolment and certificate authority web enrolment, ये तीन सर्विसेज आपको ले लेना है। एंड रीस्टार्ट ऑप्शन जरूर सेलेक्ट कर लो, यस करो, इंस्टॉल कर दो।
तो ADCS की सर्विस हमारा यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है और हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू कॉन्फ़िगर करने के लिए। ये सर्टिफिकेट अथॉरिटी है जो SSL certificate आप अप्लाई करोगे, और यहाँ से अपनी अथॉरिटी को सेलेक्ट करना है जो कि बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्टेड है। ऊपर अभी रिफ्रेश हो रहा है तो हमें यहाँ पे नेक्स्ट करना है बस, और यहाँ से सर्टिफिकेट अथॉरिटी और इसका जो सेकेंड ऑप्शन है इन दोनों को पहले एक बार सेलेक्ट कर लो, अथॉरिटी web इनरोलमेंट, और इसको भी अगर आप लोगे बट एक साथ तीनों नहीं होगा तो आप पहले इन दोनों को कर लो। जो भी एंटरप्राइज CA, root CA, यानी कि आप अपने रूट अथॉरिटी के लिए अप्लाई कर रहे हो, यही हमारा रूट है, एक प्राइवेट की के साथ जो कि की हमारा है 2048 इंक्रिप्शन बिट पे माइक्रोसॉफ्ट का इंक्रिप्शन लग रहा है। यही इंक्रिप्शन की आपके कम्युनिकेशन को server और क्लाइंट के बीच में इंफॉर्मेशन को क्या करेगा, इनक्रिप्ट करेगा, सिक्योर करेगा। ओके, आपके server की डिटेल एंड नेक्स्ट करके बाय डिफ़ॉल्ट आपके server की जो सर्टिफिकेट की वैलिडिटी होगी वो 5 ईयर की वैलिडिटी यहाँ पे दिखा रहा है, जो अथॉरिटी के लिए टेम्पलेट क्रिएट होगा, और सर्ट लॉग और सर्ट लॉग सिस्टम 32 के अंदर इसकी लॉग डिटेल सेव होगी। बाकी आपको कुछ नहीं करना है, इंस्टॉल कर देना है। ये दोनों चीज़ यहाँ पे जैसे ही ओके हो जाएगा तो ये दोनों चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हो ओके हो गया। अब इसको मुझे क्या करना है, क्लोज कर देना है, और यहाँ पे do you want to configure additional role services, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, येस, क्योंकि अभी एक सर्विस और आपको इंस्टॉल करनी है जो कि certificate enrolment web service, and next करना है, नेक्स्ट करना है। ये कौन सी सर्विस है, अभी यहाँ पे इसको अलग तरीके से इस्तेमाल करने के लिए वो बोल रहा है, तो वो चीज़ आपको अभी नहीं करना है। बस आपको जो दो ऑप्शन मैंने बताया उन दोनों को ओके कर देना है, बाकी क्लोज कर देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, अपनी वेबसाइट को यहाँ पे देखो कि जो आपकी वेबसाइट है वो web.com जो एक्सेस हो रही है वो HTTPS के साथ एक्सेस हो रही है कि नहीं हो रही है। तो मैं यहाँ पे पहले दिखा दूँ HTTPS, तो ये बताएगा कि ओके let me check, तो ये चीज़ यहाँ पे एक्सेस नहीं हो रही है। ओके, तो कुछ नहीं करना आपको, आ जाना अपने web server IIS पर और यहाँ से आपको एक्सपेंड करना है इसको।
एक्सपेंड करने के बाद अगर यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे दिखाएगा server सर्टिफिकेट्स। ओके, इस server नेम पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे तीन चीज़ें हैं, create certificate, request complete certificate, create domain certificate. तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है क्रिएट डोमेन सर्टिफिकेट, और यहाँ से आपको बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे देखो एक हमारा अथॉरिटी अवेलेबल है, तो कोई बात नहीं, हम यहाँ से क्रिएट डोमेन सर्टिफिकेट करते हैं और कॉमन नेम www.web.com, मैंने यहाँ पे क्या अप्लाई कर दिया www.web.com, और www के साथ यहाँ पे अप्लाई करना है या जो कुछ भी है एक कॉमन नेम आप ले लो, और यहाँ पे आपको कुछ भी नेम दे देना है, ऑर्गेनाइजेशनल यूनिट एंड सोसाइटी जो भी है, और फाइनली यहाँ पे इंडिया मैंने दे दिया। नेक्स्ट कर दिया। कह रहा है कि यहाँ पे सिलेक्ट ऑनलाइन सर्टिफिकेट अथॉरिटी, तो हमारा अथॉरिटी कौन है, ये है। ओके, इसको मैंने सेलेक्ट किया। फ्रेंडली नेम www.web.com, इसका फ्रेंडली नेम मतलब एक फ्रेंडली नेम यहाँ पे दे देना web.com, मैं यही हमेशा दे रहा हूँ जहाँ कहीं भी है। तो यहाँ पे हमारा देखो ये चीज़ अप्लाई हो जाएगा www.web.com के साथ। थोड़ा सा ये टाइम लेगा। ओके, हो गया। अब देख सकते हो यहाँ पे ये चीज़ अप्लाई हो गई। अब इसके बाद यहाँ पे क्रिएट सर्टिफिकेट रिक्वेस्ट, ओके, आपको सेकंड ये ऑप्शन करना है, कॉमन नेम वही देना है और बाकी यहाँ पे जो भी डिटेल्स आपने देना है दे सकते हैं। डिटेल्स अपने अकॉर्डिंग फिलअप कर लेंगे और यहाँ पे 2048 की का एन्क्रिप्शन की ले लेंगे, माइक्रोसॉफ्ट का ये सेलेक्ट करके नेक्स्ट करेंगे। अब ये की सेव करेंगे, तो मैं डेस्कटॉप पर इस की को सेव कर देता हूँ। ये मैं लिख देता हूँ सर्ट की और यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। तो सर्टिफिकेट की हमारे डेस्कटॉप पर ये फिनिश कर दूंगा तो सेव हो जाएगी और मैं इस की को यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ये पूरा की आपको यहाँ से क्या कर लेना है, कॉपी कर लेना है। कॉपी कर लेने के बाद बस आपको यहाँ पे देखो HTTPS यहाँ पे अभी एक्सेस हो रहा है, नहीं हो रहा है। अब आपको क्या करना है, इतना ही करने के बाद सर्ट SRV enter, ये चीज़ एक्सेस होगी यहाँ पे, देखते हैं नहीं हो रही है। तो बस यहाँ से आपको S क्या कर लेना, हटा देना है और उसके बाद एक्सेस करना है। क्या हुआ, http www.web.com cert SRV enter.
सर्टिफिकेट अथॉरिटी की जो बात हो रही है, अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारा ये वेबसाइट सर्टिफिकेट अथॉरिटी यानी कि 100 पर एक्सेस नहीं ले रहा है, है ना। 100 पर अगर यहाँ पे आप देखो सर्ट SRV ये नहीं ले रहा है, ओके। लेकिन अगर यही चीज़ हम जो 2 IP address था यानी कि 2 और इस पे सर्ट SRV को मैं एक्सेस कर रहा हूँ तो ये डेफिनेटली एक्सेस कर पा रहा है। HTTPS नहीं HTTPS करूँगा तो ये यूज़र नेम पासवर्ड मांग रहा है, ओके। अगर मैं यहाँ पे यूज़र नेम जो भी हमारे server का अप्लाई करता हूँ, ये क्यों ऐसा है, क्योंकि यहाँ पे सर्टिफिकेट अथॉरिटी, एक मिनट अभी ये लॉगिन हो जाए फिर मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए उधर लॉगिन होता रहेगा, अभी आ जाएगा लॉगिन पेज आ गया। ऐड करो, ऐड करो, क्लोज करो, आपका इस तरीके से आ जाएगा। बट ये देखो यहाँ पे ये सारी साइट्स का डेटा सर्टिफिकेट इनरोलमेंट सारे ऑप्शन यहाँ पर इसने ले रखा है, है ना, अटैच कर रखा है। इस वजह से ये यहाँ से चीज़ SSL certificate की एक्सेस हो पा रही है, ओके। तो डिफ़ॉल्ट वेबसाइट पर हम लोग क्या कर लेते हैं, एक्सेस कर लेते हैं। डिफ़ॉल्ट वेबसाइट का जो हमारा पेज था वो यहाँ पे देख सकते हो आप, HTTP 1002 इस पे था। अगर हम HTTPS यहाँ पर लेते थे तो ये एरर आता और ये एक्सेस नहीं होता, ओके। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, इसी 102 यानी कि अपने साइट पर आप यहाँ पे रिक्वेस्ट अ सर्टिफिकेट पे क्लिक करना है, एडवांस सर्टिफिकेट रिक्वेस्ट पर, और सबमिट अ रिक्वेस्ट, और यहाँ से जो की आपने कॉपी किया था ये पूरा का पूरा की कॉपी कर लेना है और यहाँ पे ये की पेस्ट कर देना है। यूजर ऑथेंटिकेशन आप ले लेंगे। अब यहाँ पे आपको क्या अथॉरिटी चाहिए, web server की अथॉरिटी आप ले लो, सबमिट कर दो। सर्टिफिकेट टेम्पलेट में web server, यहाँ से टेम्पलेट वो रिसीव करेगा। बाद में आप इसको चाहो तो बदल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से आप ऐड करो, इसको सेव कर दो। सेव करके अगर ओपन फोल्डर आप ओपन करो, यहाँ से देखो ये सर्टिफिकेट है, डबल क्लिक करके www.web.com है ना, इशूड टू web.com और सीखो लाइव web, इसके लिए ये इशूड बाई इस server से इशू किया गया है। डिटेल्स और इसके अदर डिटेल्स, वर्जन के बारे में, सीरियल नंबर के बारे में, जो भी चीज़ें यहाँ पे चाहिए आप देख सकते हो।
Subject, path, URL and CN number, public की, प्राइवेट की, सब कुछ यहाँ पे सब्जेक्ट्स में OU वगैरह क्या दिखा रहा है, cnww.web.com, ये सब कुछ अब यहाँ पे दिखा रहा है। ओके, तो इतना कर देने के बाद आपको क्या कर लेना है, अब ये सर्टिफिकेट अथॉरिटी आप इस वेब पेज के लिए बाइंड करना चाहते हैं या आप WW इसके लिए बाइंड करना चाहते हैं। तो WW के लिए आप बाइंड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आ जाइए और यहाँ से बाइंडिंग ऑप्शन सेलेक्ट करिए, ऐड करिए और यहाँ से HTTPS select करिए और यहाँ से आप क्या कर लो, 100 यानी कि 100 IP पर वो चल रहा है, 443 है, www.web.com आप यहाँ पे अप्लाई कर दो, इसी नेम से आपको करना है। SSL certificate web.com आप ले लो और यहाँ से व्यू कर सकते हो, सर्टिफिकेट डिटेल ओके कर दो और यहाँ से आप क्लोज कर दो। क्लोज करने के बाद जब सारी चीज़ें ओके हो जाएंगी तो अब आप यहाँ पे अगर www.web.com आप ओपन करते हो ऐसा, तो ये चीज़ एक्सेस होगा और यहाँ पे आप देख सकते हो अभी ये क्या दिखा रहा है, HTTP दिखा रहा है। अगर S पर एक्सेस करता हूँ मैं इसको तो थोड़ा सा ये टाइम लेगा और यहाँ पे अभी ये चीज़ एक्सेस हो गई। अब यहाँ पे देख सकते हो सिक्योरिटी रिपोर्ट और ये वेबसाइट वेरीफाई हो गई। बहुत आसानी से आपने HTTPS certificate generate कर लिया। ओके, यानी कि SSL certificate आपको जनरेट तो यहाँ से करना है, है ना, यहाँ मतलब वेबसाइट बाय डिफ़ॉल्ट वाली वेबसाइट के IP पर अथॉरिटी पर लेना है और इनरोल आप चाहो तो यहाँ से बाइंडिंग वाले ऑप्शन में ये ऑप्शन यूज करके कर सकते हो। तो मैंने इसको कर दिया। अब ये देखो यहाँ पे HTTPS की सर्विस है और सामने मैंने ये रिजल्ट यहाँ पे आपको दिखा दिया कि ये चीज़ क्या हो गया, web.com की सर्विस पूरी तरीके से SSL certified हो गई और ये सिक्योर वेबसाइट अब मानी जाएगी। ओके, बाकी यहाँ पे अगर दूसरी वाली साइट देखोगे आप 1002, तो ये वाली वेबसाइट अगर एक्सेस करते हो आप, S यहाँ पे नहीं आ रहा है क्योंकि HTTPS ये मैंने इसके लिए नहीं अप्लाई किया है। नॉर्मल वेबसाइट यहाँ पे, ये दो दो बार क्यों हो गया, वेट, HTTP ये, तो ये एक्सेस होगा, लेकिन यहाँ पे SSL certificate नहीं है। अगर आप चाहते हो इस वेबसाइट पर भी SSL certificate हो जाए तो डेफिनेटली आप यहाँ पे आकर इस वेबसाइट के लिए भी एक सर्टिफिकेट डोमेन रिक्वेस्ट क्रिएट करके कर सकते हैं। उसके अलावा गाइस बात होती है FTP server को बनाने के लिए, तो FTP server में कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं होता। आप यहाँ पे राइट क्लिक करो, ऐड FTP server, server का नेम कुछ भी दे दो जैसे kk.com, और क्या आप एक्सेस करना चाहते हो तो मैंने C drive का पूरा डेटा एक्सेस कराना है, क्लोज कर दो। किस IP address पे, 2 पर, और SSL certificate यहाँ पे देना चाहते हो, SSL certificate अगर है तो ये चीज़ आप दे सकते हो, है ना। लेकिन अभी SSL certificate इसके साथ मैं कुछ नहीं बताने वाला। एनोनिमस और बेसिक सारे यूजर एक्सेस कर पाएँ, ऑल यूजर को रीड की परमिशन, राइट की परमिशन दोनों देना चाहे दे दो या एक देना चाहे दे दो। और ब्राउजर पे आप ओपन करके अगर यहाँ पे HTTPS है, FTP पे एक्सेस करोगे, लाइक यहाँ पे बस आपको लिख देना है FTP और ये देखो आपकी C drive का पूरा डेटा दिख रहा है। ओके, इसके अंदर जो भी आपने डेटा रखा था ये देखो दिख रहा है। तो ये आपका FTP बनाना हो गया, HTTPS हो गया, SSL certificate हो गया, A to Z सारी चीज़ें हो गई। अब मेरे को कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लगी, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे एंड स्टेप बाय स्टेप अगर इसको फॉलो करते हो तो डेफिनेटली सारी चीज़ें कर पाओगे। सो गाइस मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए कंटेंट के साथ। Thank you so much.